में जो प्रतिदिन हम निश्चित टाइम पर लेते हैं 11:05 पे, और उस क्लास में हम पढ़ते हैं मॉलिक्यूलर बायोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी। तो प्यारे विद्यार्थियों, आपका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन कि आप हमारे साथ लगातार जुड़ रहे हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है nitrogen fixation, नाइट्रोजन स्थिरीकरण। Nitrogen fixation या नाइट्रोजन स्थिरीकरण, इस nitrogen fixation की जो मैकेनिज्म है क्या और कैसे, उसके बाद और nitrogen fixation में कौन कौन से जीन इन्वॉल्व रहते हैं, किस प्रकार उसकी मैकेनिज्म है, यानी जेनेटिक्स ऑफ nitrogen fixation, ये सारे पहलू हम इस क्लास में चर्चा करेंगे। तो आप हमारे साथ बने रहें और आज के इस महत्वपूर्ण टॉपिक का फायदा उठाएं। आज का ये टॉपिक सामान्यतः आपको किताबों में या कई जगह टॉपिक्स इसका मैटर नहीं मिलता है, तो आप मेरे साथ जुड़े और लगातार बने रहें। तो मैं nitrogen fixation के बारे में, किस प्रकार नाइट्रोजन का स्थिरीकरण किया जाता है, फिक्स किया जाता है, जो एनवायरमेंटल नाइट्रोजन है वह किस प्रकार हम फिक्स कर देते हैं, उसकी सारी प्रोसेस आज हम इस क्लास में चर्चा करेंगे। हमारा पूरा nitrogen fixation दो पार्ट में पूरा होगा। पार्ट फर्स्ट आज होगा और पार्ट फर्स्ट हम कल पूरा करेंगे। तो उसमें पूरी की पूरी मैकेनिज्म, nitrogen fixation क्या है, कैसे होता है, कैसे नोड्यूल्स बनते हैं, किस प्रकार उसमें जीन इन्वॉल्व रहते हैं, उन जीन में कौन कौन से जीन क्या क्या करते हैं, उस जीन की स्ट्रक्चर क्या है, ऑपेरॉन की स्ट्रक्चर क्या है, वो सारी चर्चा हम इन दोनों क्लास में करेंगे। तो प्यारे विद्यार्थियों, उम्मीद करता हूं कि आप लगातार जुड़कर आज का फायदा उठाएंगे और आप सभी का आज के हमारे YouTube channel की लाइव क्लास में स्वागत, अभिनंदन। जो विद्यार्थी जुड़ गए हैं उन सबका बहुत बहुत स्वागत। पूजा, कविता, दीपांशु, कुछ विद्यार्थी नए भी मेरे को नजर आ रहे हैं, तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन, गुड मॉर्निंग। हम टॉपिक पे आगे चलते हैं, nitrogen fixation. तो आपके स्क्रीन पे nitrogen fixation की मैकेनिज्म जो है अब हम चर्चा करेंगे। उम्मीद करता हूं आपको पूरा स्क्रीन क्लियर नजर आ रहा होगा और कहीं कोई समस्या उसमें नहीं आ रही होगी। तो आप सभी का स्वागत, आप हमारे साथ जुड़ते रहें और आपके जो टॉपिक है उन टॉपिक्स के बारे में घर बैठे उन बिंदुओं को कवर करते रहे, क्लियर करते रहे, कोई डाउट्स है तो उसको कवर करते रहें। आपको स्क्रीन नजर आ रहा है, एक बार आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए कि आपको स्क्रीन क्लियरली नजर आ रहा है, कहीं कोई समस्या उसमें नहीं है। और गुड मॉर्निंग मनीषा, आप सबका, आलिजा, साहिना, सबका आपका स्वागत। स्क्रीन नजर आ रहा है आपको? यस सर, अजय ने लिखा है वेरी गुड, यस सर नजर आ रहा है।
Very good. अब हम आगे चलते हैं कि हमारा nitrogen fixation क्या होता है, nitrogen fixation किस प्रकार से, क्या मैकेनिज्म है। जो हमारी एनवायरनमेंट में सबसे ज़्यादा जो गैस है उसकी मात्रा होती है नाइट्रोजन, लेकिन ये इनएक्टिव होती है, अक्रियाशील होती है। डायरेक्टली इस नाइट्रोजन का न तो प्लांट यूज कर सकते हैं न कोई एनिमल उसको यूज कर सकता है। इस नाइट्रोजन को पहले इसके नाइट्रेट्स में, एसिड्स में कन्वर्ट किया जाता है, then उसको काम में लिया जाता है, तो किस प्रकार वो कन्वर्सन होता है, किस प्रकार हम उसको काम में लेते हैं, उसके बारे में आज मैं आपके साथ में चर्चा करूंगा। Nitrogen fixation. तो nitrogen fixation एक प्रोसेस है जिसके द्वारा मोलिकुलर नाइट्रोजन यानी डाई नाइट्रोजन N2 जो है वो एयर में उपस्थित है, एयर में है, उस नाइट्रोजन को कन्वर्ट किया जाता है अमोनिया में और उसके अदर जो रिलेटेड कंपाउंड्स हैं उसमें कन्वर्ट किया जाता है, और उसके बाद ये नाइट्रोजन प्लांट्स को एब्जॉर्ब करने में अवेलेबल हो जाती है। तो हमारी जो अक्रियाशील नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन को सबसे पहले किसमें कन्वर्ट किया जाता है? अमोनिया में। अब ये अमोनिया में कन्वर्जन है, एक देखने में तो एक इजी से लगता है कि नाइट्रोजन को अमोनिया में हमने कन्वर्ट कर दिया, लेकिन ये प्रोसेस एक बहुत ही टिपिकल मैकेनिज्म के थ्रू होता है। उस मैकेनिज्म से पहले विशेष स्ट्रक्चर्स का निर्माण होता है। तो वो स्ट्रक्चर क्या है, मैकेनिज्म क्या है, वो सारी चीजें आज हम आज और कल की क्लास में चर्चा करेंगे। तो जो विद्यार्थी आज जुड़े हुए हैं वो कल की क्लास में भी जरूर जुड़े, ताकि जो nitrogen fixation है वो कंप्लीट हो और कहीं आपसे छूटे नहीं। तो ये जो डाई नाइट्रोजन है हमारी N2 को हम बोलते हैं डाई नाइट्रोजन। ये नॉन रिएक्टिव, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, ये नॉन रिएक्टिव होता है, ये यूजफुल नहीं है हमारे लिए या प्लांट्स के लिए। इसको पहले कन्वर्ट करना पड़ता है। कन्वर्ट और नाइट्रोजन क्यों आवश्यक है, क्यों जरूरी है हमें नाइट्रोजन? क्योंकि हमारे अमीनो एसिड्स और बहुत सी चीजों में नाइट्रोजन होती है, इसलिए हमें नाइट्रोजन की आवश्यकता पड़ती है। तो हमें नाइट्रोजन चाहिए और ये नाइट्रोजन हमारी फ्री एनवायरनमेंट में जो सबसे अधिक मात्रा में जो गैस है वो नाइट्रोजन है, और उस नाइट्रोजन को कन्वर्ट किया जाता है। कई प्रोसेस इसमें इन्वॉल्व है कन्वर्जन में, कि हाँ इन्वॉल्वमेंट रहता है और कन्वर्ट करते रहते हैं। तो हम इन सारी मैकेनिज्म को हम पढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे। तो ये nitrogen fixation इसे जैसा कि मैंने अभी बताया कि हमारी लाइफ के लिए जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि हमारे इनऑर्गेनिक नाइट्रोजन कंपाउंड्स जो बनते हैं हमारी सेल के अंदर उनको चाहिए, उनका बायोसिंथेसिस के लिए हमें चाहिए। तो ये इनऑर्गेनिक नाइट्रोजन जो कंपाउंड्स है, जैसे प्रोटीन है, न्यूक्लियोसाइड्स, न्यूक्लियोटाइड्स, न्यूक्लिक एसिड्स में भी प्रोटीन हो, नाइट्रोजन होती है, ट्राइफॉस्फेट्स है, ये सारी के सारी चीजें नाइट्रोजन इसके लिए आवश्यक होती है। इसके लिए हमें नाइट्रोजन को फिक्स करके हमारी बॉडी में लेना होगा और वो एक प्रोसेस के थ्रू। तो फिक्स करने का कार्य कौन करता है? तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखेंगे types of nitrogen fixation. Types of nitrogen fixation. अगर आपको क्लास में अच्छा लगता है, क्लास एंजॉय कर रहे हो आप, तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो सबसे पहले टाइप्स ऑफ nitrogen fixation, कौन कौन से मेथड है जिसके द्वारा नाइट्रोजन को फिक्स किया जा सकता है। तो सबसे पहला जो हमारा मेथड है, it is भौतिक और अजैविक, फिजिकल और Non-Biological nitrogen fixation. भौतिक और non biological nitrogen fixation. Types of nitrogen fixation में हम देख रहे हैं। और तो नाइट्रोजन जो है, हमारी जो नाइट्रोजन है वो एनवायरनमेंट में लगातार फिक्स होती रहती है, कन्वर्ट होती रहती है। कैसे? जब भी आसमान में बिजली चमकती है और हमें बिजली कड़कने की आवाज आती है, वो हमारी नाइट्रोजन को उसके ऑक्साइड्स में बदल देती है। नाइट्रोजन को जो N2 है, उस नाइट्रोजन को नाइट्रोजन ऑक्साइड में कन्वर्ट करती है। जब भी आसमान में लाइटनिंग होती है, बिजली चमकती है, तो ये नाइट्रोजन को नाइट्रोजन ऑक्साइड्स में कन्वर्ट कर देती है, NO, NO2 इसमें कन्वर्ट कर देती है। Then ये नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड्स हैं ये पानी के साथ मिलकर नाइट्रिक एसिड बनाते हैं, नाइट्रस HNO2 और बाद में नाइट्रिक एसिड्स HNO3 बन जाता है। तो पहले जब बिजली चमकती है, डाई नाइट्रोजन को नाइट्रोजन ऑक्साइड्स में बदल जाते हैं, उसके बाद ये पानी से रिएक्ट करके नाइट्रस एसिड और then nitric acid में कन्वर्ट कर देते हैं। ये नाइट्रिक एसिड जो है वह बरसात के साथ मिट्टी में आ जाता है और उसके बाद नाइट्रिक एसिड जो है वो नाइट्रेट्स में कन्वर्ट हो जाता है, नाइट्रेट्स में NO3 में कन्वर्ट हो जाता है। अब ये नाइट्रेट है वो प्लांट्स के लिए अवेलेबल है, प्लांट इसको एब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो ये पहला हमारा टाइप हो गया फिजिकल और नॉन बायोलॉजिकल, यानी इसमें किसी प्रकार का कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व नहीं होता। सीधा सीधा आसमान में जब बिजली चमकती है तो हमें, जब आसमान में बिजली चमकती है तो डर लगता है, दिन में डर नहीं लगता लेकिन रात में जब चमकती है तो डर लगता है। लेकिन तब आप ध्यान रखना कि हमारी बिजली जो है वो हमारी नाइट्रोजन को कन्वर्ट कर रही है उसके एसिड्स में, और एसिड में कन्वर्ट करने के बाद हमारी सोइल की फर्टिलिटी इंक्रीज होती है। तो ये नाइट्रोजन जो है वो नाइट्रोजन के ऑक्साइड में कन्वर्ट होती है, फिर HNO2 बनता है, HNO3 बनता है, ये पानी के साथ मिट्टी में आ जाता है। Then it convert in nitrates और which is useful for plants. तो ये पहला टाइप हो गया हमारा। Then दूसरा जो मेथड है biological nitrogen fixation. Biological nitrogen fixation ये बहुत महत्वपूर्ण प्रक्रिया है जिसकी हम पूरी की पूरी चर्चा करेंगे, मैकेनिज्म समझेंगे। और इस biological nitrogen fixation को डिस्कवर किया था दो साइंटिस्ट थे, Hermann Herrigel and Martinus Beijerinck. Beijerinck ने, हैरिगेल एंड बेंजरिक, बेंजरिक से याद रखिएगा, बेंजरिक और हरमन हैरिगेल और मार्टिनस बेंजरिक, इन्होंने सबसे पहले इनके बारे में बताया था कि हमारा जो नाइट्रोजन है वह लिविंग ऑर्गेनिज्म के द्वारा, हमारे जीवों के द्वारा भी कन्वर्ट होता है, और बायोलॉजिकल नाइट्रोजन है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन जो है उसको हम कन्वर्ट करते हैं अमोनिया में। biological nitrogen fixation में क्या होता है कि जो बायोलॉजिकल नाइट्रोजन है यानी N2 है, वो हमारी NH3 में अमोनिया में कन्वर्ट हो जाती है और इसमें इन्वॉल्व रहता है नाइट्रोजिनेज एंजाइम। नाइट्रोजिनेज एंजाइम की सहायता से ये कन्वर्ट हो जाता है। और ये ओवरऑल अगर हम रिएक्शन देखें कि किस प्रकार, तो ये हमारी नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन को ये लिविंग ऑर्गेनिज्म एब्जॉर्ब करते हैं और एब्जॉर्ब करके इसकी एनर्जी की आवश्यकता होती है, इलेक्ट्रॉन होते हैं, हाइड्रोजन होते हैं, तो ये इनके साथ रिएक्ट करके और हमारी बना देती है अमोनिया। ये अमोनिया या हाइड्रोजन बच गया, एटीपी में कन्वर्ट हो गया, ये इनऑर्गेनिक फास्फेट निकल गया यहाँ से। इनऑर्गेनिक फास्फेट निकला तो एनर्जी निकली और इस एनर्जी को यूटिलाइज किया नाइट्रोजन को अमोनिया में कन्वर्ट करने में। तो ये ओवरऑल रिएक्शन अगर हम देखें तो इस प्रकार हमारी नाइट्रोजन से और अमोनिया का निर्माण हो जाता है, अमोनिया का निर्माण हो जाता है। अब ये जो biological nitrogen fixation है, biological nitrogen fixation है, इसको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। Again it can be divided in two types, two parts, asymbiotic असहजीवी और सहजीवी। सिम्बायोटिक असहजीवी और सहजीवी, तो ये दो प्रकार के हम इसमें कन्वर्ट करते हैं कि जो जीव है, बैक्टीरिया वगैरह इन्वॉल्व होते हैं, बैक्टीरिया, एल्गी, ये जो इसमें इन्वॉल्व होते हैं वो इसको या तो एसिम्बायोटिक कन्वर्ट करते हैं और दूसरा सिम्बायोटिक कन्वर्ट करते हैं।
सबसे पहले हम देखते हैं एसिम्बायोटिक असहजीवी nitrogen fixation. एसिम्बायोटिक असहजीवी nitrogen fixation, इसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व है, लेकिन वो फ्री स्वतंत्र रूप से रहते हुए और नाइट्रोजन को कन्वर्ट करते हैं, जिनको हम डाई एजोट्रॉप्स कहते हैं। डाई एजोट्रॉप्स कहा जाता है, डाई एजोट्रॉप्स इनको कहा जाता है। ये स्वतंत्र रूप से रहते हुए नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं। बहुत से बैक्टीरिया इन्वॉल्व है इसमें। इसके अलावा साइनोबैक्टीरिया भी, cyanobacteria it means blue green algae, जैसे ट्राइकोडेस्मियम, साइनोथिकी, ये साइनोबैक्टीरिया हो गया। कुछ ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया है, ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया ये भी इन्वॉल्व रहते हैं। एजेटोबैक्टर, एजेटोबैक्टर जो है वो इसका बेस्ट एग्जांपल है एसिम्बायोटिक का। एजेटोबैक्टर, राइजोबिया, फ्रैंकिया, ये एक बैक्टीरिया है। इसके अलावा कुछ एनएरोबिक बैक्टीरिया भी है, वे भी नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं, जैसे क्लोस्टेरिडियम, क्लोस्टेरिडियम की स्पीसीज, कुछ आर्किया की स्पीसीज भी नाइट्रोजन को फिक्स करती है। तो ये कुछ एग्जाम्पल है। आप अगेन I repeat, डाइएजोट्रॉफ्स के रूप में हम इनको जानते हैं। ये स्वतंत्र रहते हुए हमारी वातावरणीय नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं। बहुत से बैक्टीरिया, कुछ साइनोबैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन एल्गी भी इन्वॉल्व रहती हैं, सल्फर बैक्टीरिया भी, एजेटोबैक्टर, राइजोबिया, फ्रैंकिया, कुछ अवायवीय बैक्टीरिया, एनारोबिक बैक्टीरिया भी फिक्स करते हैं, जैसे क्लोस्टेरिडियम, आर्किया। तो ये जो है ये हमारी नाइट्रोजन को स्वतंत्र रूप से फिक्स करते हैं, इसको हम कहते हैं एसिम्बायोटिक, किसी के साथ एसोसिएशन का निर्माण नहीं करते हैं। और ये हमारी जो फ्री नाइट्रोजन है, they convert free nitrogen into ammonia, ammonia में कन्वर्ट कर दिया और उसके बाद अपने ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के फॉर्मेशन में उसको काम में लेते हैं, काम में लेते हैं। तो ये हमारा हो गया asymbiotic nitrogen fixation. अब दूसरा हो गया हमारा सहजीवी nitrogen fixation, symbiotic nitrogen fixation. Symbiotic biological है, यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व है, बट अब जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो दो लिविंग ऑर्गेनिज्म आपस में सहजीवन बनाते हुए नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं।
नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं। तो ये इसको म्यूचुअलिस्टिक रिलेशनशिप भी कहा जाता है क्योंकि दोनों एक दूसरे को फायदा पहुंचाते हैं। म्यूचुअलिस्टिक कहा जाता है। तो ये नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं। कुछ बैक्टीरिया जैसे rhizobium है, कुछ एल्गी नोस्टोक एनाबिना है, कुछ एक्टिनोमाइसिटीज है, ये सिम्बायोटिक रिलेशन करते हैं अदर हायर प्लांट्स के साथ और नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं, एनवायरमेंटल नाइट्रोजन को ये फिक्स करते हैं। तो ये symbiotic nitrogen fixation के बहुत से बैक्टीरिया है जो rhizobium हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे। कुछ एल्गी जो है तो ये अब कौन कौन सा एसोसिएशन बनाते हैं, जैसे ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को अमोनिया में कन्वर्ट करते हैं। जैसे आप यहाँ पे रिलेशनशिप देख सकते हैं, symbiotic nitrogen fixation के रिलेशनशिप को आप देख सकते हैं कि जैसे एनाबिना है, ये एजोला, ये टेरिडोफाइट एजोला इसके साथ पाया जाता है। एनाबिना ब्लू ग्रीन एल्गी है और एजोला है टेरिडोफाइट, इसके साथ पाया जाता है। Nostoc again blue green algae है, ये साइकस की कोरेलॉइड रूट में पाई जाती है। उसके अलावा ये गुनेरा साइकस जिम्नोस्पर्म है और गुनेरा एंजियोस्पर्म है, ये नोस्टोक इनके साथ पाया जाता है और सिम्बायोटिक रूप से nitrogen fixation करता है। Then Frankia, it is actinomycetes, ये नॉन लेग्यूम प्लांट्स के साथ, नॉन लेग्यूम जो सिम्बी पादप है उनके अलावा अन्य प्लांट्स के साथ ये सिम्बायोटिक एसोसिएशन बनाती है। फंजाई है ये एक्टिनोमाइसिटीज। और rhizobium बैक्टीरिया है, ये लेग्यूम प्लांट्स के साथ, जो फलीदार प्लांट्स हैं उनके साथ मिलकर ये नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं। तो ये कुछ एसोसिएशन है, एनाबिना एजोला के साथ है, नोस्टोक साइकस और गुनेरा के साथ है, फ्रैंकिया नॉन लेग्यूम प्लांट्स के साथ है और rhizobium जो है वो लेग्यूम प्लांट्स के साथ एसोसिएशन बनाता है, लेग्यूम प्लांट्स के साथ एसोसिएशन बनाता है। और इसका जो बेस्ट एग्जांपल है symbiotic nitrogen fixation का, it is study of symbiotic relationship. Rhizobium जो है वह लेग्यूम प्लांट्स के साथ एसोसिएशन बनाता है सिम्बायोटिक। इस पूरा इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है, इसी को हम स्टडी करते हैं, डिटेल में हम इसको स्टडी करते हैं। तो ये कैसे बनता है, क्या करता है, वो सारी प्रोसेस हम यहाँ देखेंगे। ये rhizobium जो है वह इन लेग्यूम प्लांट्स के रूट के साथ अटैच होता है और रूट में प्रवेश करके रूट नोड्यूल्स बना देता है। तो ये क्या करता है, रूट नोड्यूल्स बना देता है।
और कौन से लेग्यूम प्लांट्स है फैबेसी क्लास, फैबेसी कुल के, जैसे clover, soybean, alfalfa, lupin, groundnuts, peanuts, ये कुछ प्लांट्स हैं जो कि जिनकी रूट्स में अगर आपने कभी मटर के पौधे को या मूंगफली के पौधे को या सोयाबीन के पौधे को उखाड़ के देखा हो तो इस रूट्स में खूब सारी नोड्यूल्स दिखती है, गांठें ही गांठें दिखती है। वो नोड्यूल्स rhizobium बैक्टीरिया के साथ सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है और ये इसको आश्रय प्रदान करती है और बैक्टीरिया इसको नाइट्रोजन प्रदान करती है। तो ये सिम्बायोटिक राइजोबिया बैक्टीरिया नोड्यूल्स में पाए जाते हैं, रूट सिस्टम में पाए जाते हैं। तो ये root formation, root nodule formation होता है। अब ये रूट nodule formation होता कैसे है वो पूरी डिटेल में हम चर्चा करेंगे, डिटेल में आगे बढ़ेंगे। nodule formation जो है उसको हम 5 स्टेप में डिवाइड करते हैं। आज हम इन 5 स्टेप को ही चर्चा करेंगे। तो 5 स्टेप में डिवाइड करते हैं कि क्या क्या होता है इन 5 स्टेप्स में। 5 स्टेप्स में डिवाइड करते हैं। जैसे होस्ट बैक्टीरिया, सबसे पहले क्या होगा, रूट के अंदर होस्ट के साथ बैक्टीरिया आके जुड़ेगा, तो उसे कहेंगे हम होस्ट बैक्टीरिया एसोसिएशन। एसोसिएशन बनेगा। जैसे ही बैक्टीरिया आकर रूट्स के साथ अटैच होते हैं तो उसके जो रूट हेयर है वो कर्ल हो जाते हैं, मुड़ जाते हैं। तो curling of root hairs, next step हमारा ये हो जाएगा। अब रूट हेयर कर्ल होने के बाद वो बैक्टीरिया को कवर कर लेते हैं, तो ये जो rhizobium है बैक्टीरिया वो उस रूट हेयर्स में पेनिट्रेट कर जाते हैं, अंदर प्रवेश कर जाते हैं, प्रवेश कर जाते हैं। प्रवेश करने के बाद पेनिट्रेशन थ्रेड बनता है, इन्फेक्शन थ्रेड बनता है, और उसके बाद हमारा जो रूट नोड्यूल्स बनता है, रूट नोड्यूल बनता है। और रूट नोड्यूल बनने के बाद उसमें कुछ केमिकल चेंजेस होते हैं। वो चेंजेस क्या होते हैं, leghaemoglobin बनता है और नोडुलिन बनता है। नोडुलिन और leghaemoglobin, इनके क्या फंक्शन है ये आगे की स्लाइड में हम चर्चा करेंगे कि leghaemoglobin, ये हीमोग्लोबिन क्यों कहा गया लेग, because ये हमारे हीमोग्लोबिन के जैसा ही होता है। जो हमारे ब्लड में हीमोग्लोबिन होता है उसके जैसा ही ये होता है, इसलिए इसको हम leghaemoglobin कहते हैं। तो इन 5 प्रोसेस में हम पूरी हमारी जो nodule formation है, रूट nodule formation, वो पढ़ेंगे। सबसे पहला होस्ट बैक्टीरिया एसोसिएशन जो हमारा सबसे पहला है, परपोषी जीवाणु साहचर्य, होस्ट बैक्टीरिया एसोसिएशन। जो लेग्यूम प्लांट्स जैसे ही डेवलप होते हैं उनमें रूट डेवलप होती है, तो रूट्स सॉइल के अंदर बहुत सारे माइक्रोब्स सूक्ष्म जीव उपस्थित होते हैं, ये हमें पता ही है। अब हमारी जो रूट है, ये जो लेग्यूम की रूट है, उसके द्वारा कुछ विशेष पदार्थों का स्रवण किया जाता है, सिक्रेशन किया जाता है, जो rhizobium को अट्रैक्ट करता है, rhizobium को अट्रैक्ट करता है। यानी कुछ विशेष प्रकार के केमिकल को सिक्रेशन किया जाता है और ये सिक्रेशन ही rhizobium को अट्रैक्ट करता है। और इस सिक्रेशन में होता क्या है, इसमें थायमीन होता है, इसमें बायोटीन होता है, अमीनो अम्ल होते हैं और विशेष प्रोटीन लेक्टिन, ये विशेष प्रोटीन लेक्टिन इसमें होती है, लेक्टिन पाया जाता है, ये लेक्टिन पाया जाता है। ये जो सिक्रेशन है लेक्टिन है, विशेष प्रोटीन जो मैंने बात की लेक्टिन, ये लेक्टिन स्पेसिफिक होता है, यानी rhizobium की विशेष जाति को ही ये अट्रैक्ट करेगा और उसके साथ ये रिएक्शन करता है, स्पेसिफिक होता है ये। इसलिए जो होस्ट और बैक्टीरिया के मध्य जो रिलेशनशिप होता है वो भी स्पेसिफिक हो जाता है, यानी होस्ट अन्य बैक्टीरिया के साथ, अन्य rhizobium के साथ रिलेशन नहीं बनाता, वो एक विशेष rhizobium के साथ ही उसका जो स्ट्रेन होता है उसके साथ रिलेशनशिप डेवलप करता है, यानी हर प्लांट अलग प्रकार के rhizobium के साथ डेवलप करता है। तो ये लेक्टिन जो है, जो सिक्रेशन हो रहा है, ये rhizobium को रूट्स की ओर अट्रैक्ट करता है, रूट्स की ओर अट्रैक्ट करता है। और अब ये जो rhizobium है वो रूट्स के चारों ओर आके इकट्ठा हो जाते हैं, इकट्ठा हो जाते हैं। अब जब उसके चारों ओर आके इकट्ठा हो गए रूट्स के, तो सेकंड स्टेप हमारा आता है, वो है मूल रोमों का कुंतलन, कर्लिंग। कर्लिंग होती है हमारी, curling of root hairs, root hairs पे कर्लिंग होती है। रूट्स के चारों ओर रूट हेयर्स होते हैं, उन रूट हेयर्स में कर्लिंग होती है। और ये जो rhizobium है वो हमेशा कहां से प्रवेश करता है? रूट हेयर से। जो मूल रोम होते हैं, मूल रोम में या तो सेलुलोज बहुत ही कम मात्रा में होता है या एब्सेंट होता है, तो ये वहां से प्रवेश कर सकता है, इसलिए रूट हेयर से प्रवेश करता है। प्रवेश करने के बाद वहां एक कॉम्प्लेक्स बन जाता है, कॉम्प्लेक्स का प्रोडक्शन होता है जिसे रूट हेयर कर्लिंग फैक्टर कहा जाता है। rhizobium जैसे ही उसके अटैक आता है, अटैच आता है तो रूट हेयर कर्लिंग फैक्टर का निर्माण होता है। इसके अंदर जो रूट हेयर कर्लिंग फैक्टर बनता है, यानी रूट हेयर्स कर्लिंग करती है, मुड़ती है, वो क्यों मुड़ती है? वो इस फैक्टर के कारण, इस कारक के कारण मुड़ती है। और इसके अंदर क्या होता है, इस फैक्टर के अंदर, इसके अंदर साइटोकाइनिन होता है और पॉलीमिक्सिन बी पाया जाता है। जो रूट हेयर कर्लिंग फैक्टर बनता है उसमें साइटोकाइनिन होता है और पॉलीमिक्सिन बी पाया जाता है। ये साइटोकाइनिन और पॉलीमिक्सिन जो है ये रूट हेयर को विरूपित, यानी उसको जो मूल रूप होता है उसको उससे चेंज कर देता है, और यहाँ पे बैक्टीरिया जो है वो आसानी से उसको संक्रमित कर सकते हैं, अंदर प्रवेश कर सकते हैं। तो अटैचमेंट हो गया, उसके बाद कर्लिंग हो गया, और कर्लिंग में साइटोकाइनिन और पॉलीमिक्सिन बनती है जो कि रूट हेयर्स को उसका शेप है वो चेंज कर देता है, और चेंज करने के बाद यहां से बैक्टीरिया इंसर्ट कर जाते हैं। अब कर्लिंग होने के बाद हमारा तीसरा स्टेप आता है। थर्ड स्टेप है मूल रोमों का अंतर्भेदन, पेनिट्रेशन ऑफ रूट हेयर्स। अब क्या होगा, हमारा बैक्टीरिया जो है वो यहां पर इस रूट हेयर से पेनिट्रेट करेगा, अंतर्भेदित करेगा। तो ये क्या होगा, जो rhizobium है वह rhizobium रूट हेयर के सॉफ्ट और जो डैमेज पार्ट है उनको भेद कर अंदर इंसर्ट कर जाता है, और इंसर्ट करने के बाद एक इंफेक्शन थ्रेड बनाता है, इंफेक्शन थ्रेड संक्रमण रेशा बनाता है, और ये उसके सहायता से आगे बढ़ता जाता है। अब ये संक्रमण रेशा बनता किससे है, ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न आ जाता है कई बार कि ये इंफेक्शन थ्रेड किससे बनता है। तो ये इंफेक्शन थ्रेड जो है वह मूल रोम की प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बनता है, रूट हेयर्स की प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बनता है। इनके अंदर जो बैक्टीरिया है वो मल्टीप्लाई करते रहते हैं और आगे बढ़ते रहते हैं, आगे बढ़ते रहते हैं, और ये अंदर बढ़ता बढ़ता कॉर्टेक्स में जाएगा, कॉर्टेक्स को भेद करता है एंडोडर्मिस और पेरिसाइकल तक पहुंच जाएगा और वहां पर पहुंचकर फट जाएगा। फटने से वहां पर बैक्टीरिया जो है वो स्वतंत्र हो जाते हैं। तो निर्भेदन पेनिट्रेशन में क्या होता, rhizobium डैमेज पार्ट से इंसर्ट करता है, इंसर्ट करके इन्फेक्शन थ्रेड बनाता है। इन्फेक्शन थ्रेड रूट हेयर्स की प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बनते हैं। ये वलकुट क्षेत्र, कॉर्टेक्स क्षेत्र में पहुंचते हुए एंडोडर्मिस में जाकर वहां पर फट जाता है, फट जाता है।
वहां पर फट जाता है। इस प्रकार से आप यहाँ पे इस डायग्राम में देख सकते हैं कि जो रूट है, अगर हम रूट को देखें, लेग्यूम प्लांट्स की रूट को देखें तो इस प्रकार से उसमें जगह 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 नोड्यूल्स बन जाते हैं, नोड्यूल्स बन जाते हैं। ये बनते कैसे हैं, जो मैकेनिज्म मैं आपको बता रहा हूं उसको डायग्रामेटिक आगे हम और देखेंगे। तो ये अंदर जाके फट जाता है। अब जैसे ही फट गया तो क्या होगा, नोड्यूल का निर्माण होगा। जैसे फट गया तो क्या होगा, नोड्यूल का निर्माण होता है, nodule formation होता है। तो फॉर्मेशन ऑफ नोड्यूल, नोड्यूल का फॉर्मेशन होता है। कैसे होता है? जैसे ही वहां पर बैक्टीरिया स्वतंत्र होते हैं तो उस क्षेत्र की जो कोशिकाएं हैं, यानी होस्ट की जो सेल है, कॉर्टिक्स की, एंडोडर्मिस की, वो कॉर्टिकल सेल जो है वो बहुत ही तेज गति से, वेरी फास्ट, उसमें डिवीजन शुरू हो जाता है, डिवीजन शुरू हो जाता है वहां, और डिवीजन होने से नोड्यूल का निर्माण होता है और उसके साथ साथ उसके गुणसूत्रों में भी विभाजन शुरू हो जाता है, जिससे वहां की कोशिकाएं जो है अभी डिप्लॉइड थी तो डिप्लॉइड से ट्रिप्लॉइड और टेट्राप्लॉइड, यानी त्रिगुणित और चतुर्गुणित हो जाती है। डिप्लॉइड से टेट्राप्लॉइड और ट्राइप्लॉइड हो जाती है, ट्रिप्लॉइड और टेट्राप्लॉइड हो जाती है। अब ये जो rhizobium है इन टेट्राप्लॉइड कोशिकाओं की कोशिका द्रव्य में प्रवेश कर जाता है और वहां पर अपनी फ्लैजिला को त्याग देता है और उसके बाद नॉन मोटाइल अर्थात एचएल हो जाता है, एचएल हो जाता है। तो कोशिकाएं खूब विभाजन कर रही है तो नोडुल बन गया, और नोडुल बनने के बाद ये उसके गुणसूत्र भी विभाजन करते हैं, गुणसूत्र भी डिप्लॉइड से ट्रिप्लॉइड और टेट्राप्लॉइड हो जाते हैं, और लास्ट में इन टेट्राप्लॉइड सेल्स में rhizobium इंसर्ट करके अपनी फ्लैजिला को त्याग देता है और उसके बाद नॉन मोटाइल हो जाके वहां पे स्टेबल हो जाता है। तो इस प्रकार नोड्यूल का निर्माण हो जाता है। तो हमने 4 स्टेप तक पहुंच गए, एसोसिएशन हो गया, कर्लिंग हो गई, इंसर्शन हो गया, पेनिट्रेशन हो गया और नोड्यूल का फॉर्मेशन हो गया, नोड्यूल का फॉर्मेशन हो गया। अब जो सेल्स है उनकी आकार में लगभग 40 गुना वृद्धि हो जाती है। और सेल कौन सी? बैक्टीरिया की, बैक्टीरिया की सेल्स है, 40 गुना वृद्धि हो जाती है। अब इन्हें क्या कहते हैं हम? जीवाणु सम। उन बैक्टीरिया को बैक्टीरिया नहीं कह के हम कहेंगे बैक्टीरोइड्स, इन बैक्टीरियल सेल को इनके आकार में वृद्धि हो जाती है, तो इनको हम जीवाणुसम या बैक्टीरोइड्स कहते हैं, बैक्टीरोइड्स कहते हैं। और ये जो बैक्टीरोइड्स है ये कोशिका द्रव्य में ग्रुप में रहते हैं, समूह में रहते हैं, और एक ग्रुप एक मेम्ब्रेन के द्वारा आबद्ध रहता है, आवृत रहता है, जिसे बैक्टीरोइड पेरीबैक्टीरोइड मेम्ब्रेन कहा जाता है। यानी ये बैक्टीरिया सेल में जाने के बाद आकार में वृद्धि करता है, वृद्धि करने के बाद इसको बैक्टीरोइड्स कहते हैं, और ये बैक्टीरोइड्स जो है वो ग्रुप में रहते हैं और एक ग्रुप एक मेम्ब्रेन द्वारा आबद्ध रहता है, कवर्ड रहता है, और इस मेम्ब्रेन को हम कहते हैं पेरीबैक्टीरोइड मेम्ब्रेन या परिजीवाणुसम कला कहा जाता है। इस कला यानी इस मेम्ब्रेन और बैक्टीरोइड्स जो है इनके बीच बीच में कुछ स्पेस भी होते हैं, कुछ स्पेस भी होते हैं किसमें, इस कला, मेम्ब्रेन और बैक्टीरोइड्स के बीच बीच में कुछ स्पेस होते हैं। इन स्पेस को पेरीबैक्टीरोइड स्पेस कहा जाता है, परिजीवाणुसम अवकाश कहा जाता है, परिजीवाणुसम अवकाश कहा जाता है। अब जो बातें हमने की उसको आप डायग्राम के रूप में देखिए। यहां पर सबसे पहले ये रूट का सेक्शन है, यहाँ पे रूट का सेक्शन दिखाया गया है जिसमें एपिडर्मिस है, कॉर्टेक्स है, ये कॉर्टेक्स है यहाँ पर, ये एपिडर्मिस है, और ये हमारा रूट हेयर है, रूट हेयर है। इस रूट हेयर के पास rhizobium यहाँ पर आ गए, rhizobium आ गए। तो ये सबसे पहला स्टेप हो गया हमारा होस्ट बैक्टीरिया एसोसिएशन। उसके बाद ये इस रूट हेयर की कर्लिंग हो जाती है, जहां पे अटैच आ रहा है कर्लिंग होके ये बैक्टीरिया को कवर कर लेता है, और जो कर्लिंग कॉम्प्लेक्स फैक्टर बनता है वो फैक्टर्स इसको विरूपित कर देता है, विरूपित कर देता है, और यहाँ के डैमेज पार्ट से बैक्टीरिया जो है वो इसके अंदर इंसर्ट कर जाते हैं, इसके अंदर इंसर्ट कर जाते हैं, और इंसर्ट करने पेनिट्रेशन हो जाता है, और पेनिट्रेशन होने के बाद क्या बनता है, इन्फेक्शन थ्रेड बनता है, इन्फेक्शन थ्रेड बनता है, और ये थ्रेड इसके सहायता से अंदर की ओर मूव करता है, मूव करता है, कॉर्टेक्स में जाता है, एंडोडर्मिस तक पहुंचकर यहां पर आकर ये फट जाता है, फट जाता है। फटने के बाद इस एरिया की कोशिकाएं जो है वो तेजी से विभाजन करती है, और विभाजन करने के बाद वो टेट्राप्लोइड हो जाती है, और ये बैक्टीरिया उसके अंदर आके, इन सेल्स के अंदर आके फिक्स होकर और नोड्यूल का निर्माण कर देते हैं, नोड्यूल का। तो अब यहां पर हमारे क्या हो गया, ये रूट के ऊपर इस प्रकार की अतिवृद्धि के रूप में नोड्यूल बन जाता है, अतिवृद्धि के रूप में नोड्यूल बन जाता है, नोड्यूल का निर्माण हो गया। इसको और डिटेल में हम देखें, इसको और डिटेल में देखें तो ये इस प्रकार से हमारा जो रूट हेयर है, ये रूट हेयर है, यहां पर रूट हेयर्स के पास, और ये क्या आते हैं, rhizobium आए, एसोसिएशन हुआ, एसोसिएशन होने के बाद रूट हेयर की कर्लिंग हो जाती है, कर्लिंग होने के बाद बैक्टीरिया इंफेक्ट कर जाते हैं, इन्फेक्शन थ्रेड का निर्माण करते हैं। इन्फेक्शन थ्रेड रूट हेयर्स की प्लाज्मा सेल से बनते हैं और ये इन्फेक्शन थ्रेड यहां से बढ़ता हुआ कॉर्टेक्स में आ जाता है, कॉर्टेक्स में आ जाता है, कॉर्टेक्स में आके अंदर तक पेनिट्रेट करता है और पेनिट्रेट करने के बाद ये यहां पर आकर इन्फेक्शन थ्रेड कॉर्टेक्स में एंडोडर्मिस तक पहुंचता है और एंडोडर्मिस में पहुंचने के बाद यहां पर आके ये फट जाता है। फटने से ये बैक्टीरियल सेल यहाँ पे स्वतंत्र हो जाती है और कॉर्टिकल सेल जो है वह द्रुत गति से तेजी से विभाजन करती है और उसके क्रोमोसोम भी विभाजित करते हैं और ये डिप्लोइड से टेट्राप्लोइड हो जाती है, टेट्राप्लोइड हो जाती है और ये बैक्टीरिया इन टेट्राप्लोइड सेल के अंदर प्रवेश कर जाते हैं और आकार में इनकी वृद्धि हो जाती है। अब इन बैक्टीरियल सेल को, rhizobium को बैक्टीरोइड्स कहा जाता है, बैक्टीरोइड्स कहा जाता है। ये समूह में रहते हैं और इनके चारों ओर एक मेम्ब्रेन होती है जिसे बैक्टीरोइड मेम्ब्रेन कहा जाता है और इनके अंदर जो स्पेस होता है वह बैक्टीरोइड स्पेस कहलाता है। ये नोड्यूल इस प्रकार बन जाता है। नोड्यूल की अगर हम स्ट्रक्चर देखें तो ये इन्फेक्टेड सेल है इस नोड्यूल के अंदर जिसमें बैक्टीरोइड्स हैं, वेसिकल है। तो ये यहां पर नोड्यूल का निर्माण इस प्रकार हो जाता है, नोड्यूल का निर्माण इस प्रकार हो जाता है। तो I think यहां तक आपको सारा का सारा कंप्लीट हो गया, समझ में आ रहा है। अब हम लास्ट स्टेप हमारा है, पांचवा जो स्टेप है, क्योंकि हमने 5 स्टेप में बांटा था, तो पांचवा स्टेप है leghaemoglobin and nodulin, leghaemoglobin and nodulin. तो ये leghaemoglobin और नोड्यूलिन क्या होती है इसके बारे में हमारा पांचवा स्टेप है, क्योंकि ये भी nitrogen fixation के लिए आवश्यक होते हैं। तो leghaemoglobin जो है वो एक लाल रंग का पिगमेंट होता है जो किसमें पाया जाता है, बैक्टीरियोइड्स को घेरने वाली लेयर में पाया जाता है। बैक्टीरियोइड्स को जो घेरने वाली भित्ति है उसमें पाया जाता है। और ये कुल प्रोटीन का 25 से 35% तक होता है। ये प्रोटीनीकृत प्रोटीनेशियस पिगमेंट होता है और नोड्यूल में उपस्थित कुल प्रोटीन का 25 से 30% भाग बनाता है। यह leghaemoglobin nitrogen fixation में काम आने वाला इसेंशियल पार्ट है, यानी इसके बिना nitrogen fixation नहीं होती है। nitrogen fixation में काम आने वाला इसेंशियल पार्ट होता है, इसेंशियल भाग है। nitrogen fixation के समय क्या काम करता है, क्योंकि हमारा जो nitrogen fixation है वह ऑक्सीजन की उपस्थिति में नहीं होता है, ये ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब करने का काम करता है। वैसे ही जैसे हमारी ब्लड में हीमोग्लोबिन होता है वैसे के वैसे ये यहां पर काम करता है, वैसे के वैसे ये हमारे पास यहां पर काम करता है। इसलिए हमने इसको लेग्यूम में पाया गया है तो leghaemoglobin इसका नाम हमने रख दिया। ऑक्सीजन को ऑब्जर्व करता है, कंट्रोल करता है। ऑक्सीजन से बंध बनाकर क्यों जरूरी है? क्योंकि हमारा nitrogen fixation किससे होता है? नाइट्रोजिनेज एंजाइम से। लेकिन ये नाइट्रोजिनेज एंजाइम ऑक्सीजन की बहुत कम क्वांटिटी में भी इनएक्टिव हो जाता है, इनएक्टिव हो जाता है। तो ये इसलिए ये leghaemoglobin वहां की उपस्थित ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब कर लेता है, बंद बना लेता है, जिससे हमारे नाइट्रोजनेज एंजाइम का ऑक्सीडेशन नहीं होता है, ऑक्सीडेशन नहीं होता है। तो इस प्रकार क्या होता है, मतलब leghaemoglobin है, leghaemoglobin यह नाइट्रोजनेज एंजाइम को एक्टिव रखता है, उसकी एक्टिविटी को बनाए रखता है, और साथ के साथ बैक्टीरियोइड्स जो है उसको भी, उसके भी क्यों रेस्पिरेशन के लिए ऑक्सीजन चाहिए तो उसकी भी रेस्पिरेशन की प्रोसेस को भी बनाए रखता है, ताकि रेस्पिरेशन होगा तभी तो nitrogen fixation हमने आरंभ में जो मैकेनिज्म देखी थी उसमें एटीपी की आवश्यकता होती है। तो ये एटीपी किससे बनेगा? श्वसन से। तो हमें श्वसन भी करना है, श्वसन करना है तो ऑक्सीजन भी चाहिए। तो ये leghaemoglobin जो है वह नाइट्रोजनेज एंजाइम को सक्रिय रखता है और श्वसन क्रिया को भी मेंटेन रखता है। जो ऑक्सीजन चाहिए वो श्वसन क्रिया में उपलब्ध करवाता है, जिससे एटीपी बनती रहे, एटीपी बनती रहे। अब ये leghaemoglobin बनाता कौन है?
leghaemoglobin बनता कैसे है? तो leghaemoglobin जो है वह rhizobium और होस्ट यानी जो परपोषी है उन दोनों के कॉम्बिनेशन से बनता है, कॉम्बिनेशन से बनता है leghaemoglobin. इसके दो पार्ट है। इसका जो एपोप्रोटीन पार्ट है ग्लोबिन, वो होस्ट कोशिका के द्वारा बनता है, जबकि इसका प्रोस्थेटिक आयरन पार्ट जो है वह बैक्टीरिया के द्वारा बनता है, यानी दोनों के सहचार्य से बनता है leghaemoglobin. इसका जो एपोप्रोटीन पार्ट है ग्लोबिन, वह होस्ट बनाता है और इसका प्रोस्थेटिक पार्ट जो है वह बैक्टीरिया के द्वारा बनाया जाता है। इसके अलावा leghaemoglobin के अलावा कुछ अन्य प्रोटीन भी बनते हैं जिनको नोडुलिन कहते हैं, नोडुलिन कहा जाता है, इनको नोडुलिन कहा जाता है। ये nodule formation में काम आते हैं। कार्य के अनुसार नोडुलिन्स जो है वो तीन प्रकार के होते हैं। नोडुलिन जो बन रहे हैं वो कार्य के अनुसार तीन प्रकार के होते हैं। नोडुल की संरचना बनाए रखने वाले प्रोटीन और नाइट्रोजन यौगिकरण में सहायक प्रोटीन, ये nitrogen fixation में हेल्प करते हैं और इसके अलावा नोड्यूल की फॉर्मेशन बनाते हैं और नाइट्रोजन और कार्बन मेटाबॉलिज्म से संबंधित प्रोटीन बनाते हैं, यानी तीन प्रकार के हो सकते हैं। संरचना की समानता के आधार पर नोडुलिन दो प्रकार के होते हैं, सी नोडुलिन, कॉमन नोडुलिन, ये सभी नोड्यूल्स में पाए जाते हैं, और एस नोडुलिन, स्पेसिफिक नोडुलिन, ये नोडुलिन जाति विशिष्ट में ही पाए जाते हैं, अन्य में नहीं पाए जाते हैं। तो कार्य के आधार पर तीन और संरचना के आधार पर दो प्रकार के नोडुलिन होते हैं, दो प्रकार के नोडुलिन होते हैं। तो ये हमारा, उसके अलावा जो हमारा nodule formation है उसको कुछ फैक्टर्स भी प्रभावित करते हैं, जैसे सॉइल टेम्परेचर 25 से 30 होना चाहिए, लाइट की उपस्थिति है वो नोडुलेशन बढ़ाती है, कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता है वह नोडुलेशन को बढ़ाते हैं, तो लाइट भी बढ़ाती है, टेम्परेचर 25 से 30 होना चाहिए, CO2 की सांद्रता भी वृद्धि करती है। नाइट्रोजन की सांद्रता, मृदा में अगर नाइट्रेट्स व अमोनिया की उच्च सांद्रता है वो नोड्यूल को कम करती है, यानी पहले से नाइट्रोजन है तो वो nodule formation को कम करती है। और एनवायरमेंट है, अकार्बनिक तत्वों की सांद्रता भी नोड्यूल निर्माण को प्रभावित करती है। तो ये हमारा nodule formation तक हो गया। मैकेनिज्म वाला जो पार्ट है वो हम कल कंप्लीट करेंगे।
किस प्रकार इसकी मैकेनिज्म और किस प्रकार वो नाइट्रोजन को फिक्स किया जाता है, नाइट्रोजन को फिक्स किया जाता है। तो उम्मीद करता हूं आपको आज की क्लास समझ में आई और आपने फायदा उठाया। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का कि आप जुड़े रहे और क्लास कैसी लगी इसके बारे में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और कोई चीज़ आपको अगर समझ में नहीं आई है तो उसकी चर्चा हमारे साथ ज़रूर करिएगा, मैं आपके जवाब दूंगा। शायद कुछ प्रश्न थे बीच में आए थे, लेकिन मैं टॉपिक को छोड़ते हुए मैंने प्रश्नों को चर्चा करने की। आप सभी का Sanu Khan thank you, Mukesh अच्छी लगी sir class thank you, Rekha Prajapat. तो कोई प्रश्न अगर आप हो तो वीडियो पे आप लिखिएगा, मैं आपको प्रश्नों के जवाब जरूर दूंगा। कोई समस्या है उसके बारे में आप चर्चा करें। मनीष स्वामी, लालचंद, आप सभी का धन्यवाद। और कोई समस्या अगर आपके है उन समस्याओं की चर्चा आप जरूर करें। सर एक्चुअली थोड़ी कम समझ तो एक बार दोबारा देखूंगी। कनेक्ट इसमें क्या है कि मैकेनिज्म में ज़्यादा कोई महत्वपूर्ण नहीं है, बस आपको देखना है कि बैक्टीरिया रूट हेयर के पास आता है एसोसिएशन, फिर रूट हेयर कर्लिंग हो जाती है और कर्लिंग होने के बाद बैक्टीरिया उसके अंदर घुस जाता है, घुसने के बाद इन्फेक्शन थ्रेड बनाता है और इन्फेक्शन थ्रेड बना के वो फट जाता है, वहां की कोशिकाएं विभाजन करती है और नोड्यूल बन जाता है। और नोड्यूल बनने के बाद उसमें leghaemoglobin और नोडुलिन बनते हैं। तो एक बार आप वापस डिटेल से देखिएगा और आपके पास जो भी टॉपिक है उससे पढ़िएगा तो आपके ये समझ में आ जाएगा, कोई इसमें दिक्कत नहीं आए। सर मेरे को तो आज वाली क्लास सबसे अच्छी तरह समझ में आई। मुकेश, अरे वाह धन्यवाद। Anita Bhakar thank you, Shilpa Sharma thank you. तो ये आप उसको एक बार वापस देख लीजिएगा, वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो समझ में आ जाएगी। और थ्योरी जरूर पढ़ना है इसकी, आपके पास जो भी किताब है, बुक अवेलेबल है, उसमें जरूर पढ़ना कि nitrogen fixation किस प्रकार होता है, किस प्रकार होता है। तो ये आपका Pratibha Prajapat thank you, okay Kanak okay, Harshvardhan thank you. और भी जो विद्यार्थी जुड़े हैं सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir. मैं एनसीईआरटी की बुक से पढ़ता हूँ। मुकेश, एनसीईआरटी की बुक्स में डिटेल में नहीं है, एनसीईआरटी की बुक्स कंपटीशन में बेस बनाने के काम में आती है, लेकिन हमें थ्योरी की बुक्स हमारी बुक से ही पढ़नी पड़ेगी। एनसीईआरटी में बहुत छोटा दिया हुआ है, छोटे छोटे टॉपिक्स होते हैं, इतना डिटेल में जैसे मैंने बताया इतना डिटेल में थोड़ी है। तो आप अपनी बुक से जरूर पढ़े, एनसीईआरटी को बेस बनाया जा सकता है। दीपांशु अग्रवाल ओके, लालचंद ओके, तो उनको बेस बनाया जा सकता है, लेकिन पढ़ना सर एनटीए ने बोला है इससे बाहर नहीं आएगा। एनटीए क्या है बेटा, एक तो पहले तो एनटीए बताएं, और आपकी ग्रेजुएशन में एनसीईआरटी की बुक्स का क्या लेना देना, आपको कंपटीशन में बेस बनाता है ये। जो जनरल साइंस, अगर आपको जनरल साइंस के रूप में पढ़नी है तब तो ये आ जाएगा वहां पर काम। जैसे हमें जनरल साइंस के कंसेप्ट क्लियर करने के लिए नीट करने वाली एजेंसी, हाँ तो नीट में तो वो है ही है, तो नीट मुकेश, नीट में तो एनसीईआरटी की काम आएगी, ये तो नीट के हिसाब से तो बहुत डीप है ये। हम तो स्टडी कर रहे हैं हमारे पीजी और यूजी के हिसाब से। अगर आपके पीजी में है तो वो काम आएगा, यूजी है तो काम आएगा, लेकिन नीट में तो एनसीईआरटी की बुक्स और उनकी जो कोचिंग वगैरह की जो किताबें होती है उन्हीं में आते हैं। तो वहां तो टॉपिक, वहां तो लाइन से उठते हैं प्रश्न, जैसे leghaemoglobin कौन बनाता है, ये प्रश्न उठ जाएगा वहां पर। फिर भी मेरे को समझ में आता नहीं, समझ में आने वाली बात है ठीक है, लेकिन जो NTA national testing agency, very good, तो जो चीजें हमारे पास, हाँ अलका पब्लिकेशन से पढ़ सकते हैं। मैंने क्या कहा वेरी फर्स्ट, पहले दिन से यही कहा था, कोई सी भी किताब हो आप उस किताब से पढ़िए, आपके पास जो मैटर है समझिए और उसके बाद पढ़िए, कहीं कोई समस्या आपके नहीं आएगी। मैंने आपको पढ़ा दिया, अब आपके पास जो भी किताब है उसको देखिए, आपको एकदम क्लियरली समझ में आ जाएगी ये बात जो मैंने nodule formation की बात करी है, मैकेनिज्म की बात नहीं करी है, मैकेनिज्म की बात करूंगा मैं, लेकिन यहां तक की जो बात है वो आपको पूरी की पूरी समझ में आ जाएगी। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अभी नेक्स्ट क्लास का टाइम हो रहा है, तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हम नेक्स्ट क्लास में आज ब्रायोफाइट्स की चर्चा करेंगे वहां पर, तो ब्रायोफाइट्स के बारे में पढ़ने के लिए हम 12:05 पे वहां क्लास ले रहे हैं। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.